राम राम दोस्तों, देखो आज हम बात करेंगे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। देखो इससे पहले मैंने गंगा नदी के बारे में पढ़ा लिया है, सिंधु नदी के बारे में पढ़ा लिया है, तो अब हम गंगा नदी के बारे में देखेंगे। तो भौगोलिक में देखें, नक्शे में देखें तो ये गंगा नदी किन किन देशों से होकर बहती है और किन किन भारत में किन किन राज्यों से होकर बहती है, ये बेसिक से क्वेश्चन बन जाते हैं कभी कभी। तो सबसे पहले देखो इसका उद्गम की बात करें तो ये चीन से उद्गम होती है, वहीं बाद में भारत में आकर प्रवेश करती है और बांग्लादेश में आकर फिर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ये तीन देश में तो होकर इसका अपवाह तंत्र है। वही भारत की बात करें तो भारत में दो राज्य से होकर ये गुजरती है। एक तो अरुणाचल प्रदेश में जब प्रवेश करती है उस समय, फिर बाद में असम से होते कहाँ जाती है तो बांग्लादेश में गिरती है। तो दो देश अरुणाचल प्रदेश और असम, ये दो देशों से हो, दो राज्यों से होकर बहती है। अब बात करें देखो इसकी लंबाई की कितनी, तो तीनों देशों की, तीनों देशों को मिलाकर देखें तो इसकी लंबाई है उनतीस सौ किलोमीटर, जहां से चीन से आरंभ होती है, फिर भारत से बांग्लादेश होकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो इन तीनों देशों में कुल लंबाई देखें तो उनतीस सौ किलोमीटर है। वहीं देखें भारत में तो अरुणाचल प्रदेश और असम में कितने किलोमीटर तक बहती है, तो उन्नीस सौ, सॉरी, नौ सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है, इसका विस्तार है इनमें। अब बात करें देखो इसका उद्गम, उसका उद्गम कहाँ होता है, उनकी और सहायक नदियां कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहले देखो इसका उद्गम, तो ये मानसरोवर, मानसरोवर जो कि तिब्बत है, चीन का हिस्सा है, वहां से होकर ये बहती है। उस देखो एक मानसरोवर में ग्लेशियर है, सामयोंग डुंग ग्लेशियर, वहां से उसका क्या होता है, उद्गम होता है, ठीक है। मानसरोवर ये कहाँ पर स्थित है, तो तिब्बत चीन में स्थित है। और जब यहाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं हिमालय, हिमालय आपको देखने को मिलेगा, तो उसके उत्तर से होकर हुए सीमा बनाते हुए फिर आगे बढ़ती है। तो चीन में उसको ब्रह्मपुत्र को क्या बोलते हैं, सांगपू या सांपू नदी बोलते हैं तिब्बत में, ठीक है। फिर ये भारत में किस राज्य से होकर प्रवेश करती है, तो अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। यहाँ नामसा बरुआ पर्वत है जो हमारे हिमालय का हिस्सा है, वहीं से देखो हिमालय दक्षिण की ओर मुड़ता है और यह भी नदी भी दक्षिण की ओर यहाँ से मुड़ती है। और नामसा बरुआ जो कि गार्ज का निर्माण करते हुए फिर दक्षिण की ओर बहती है और ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। तो अरुणाचल प्रदेश में इस किस नाम से पुकारते हैं, तो दिहांग नदी से नाम से पुकारते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी नहीं, यहाँ से अरुणाचल प्रदेश में दिहांग नदी पुकारते हैं, ठीक है। जब वो आगे बढ़ती है तो तीन नदियां आकर यहाँ पर मिलती है। एक तो है लोहित नदी, दूसरा है उत्तर में देखें तो दिबांग नदी और दक्षिण में देखें तो बूढ़ी दिबांग नदी। ये तीन नदियां आकर मिलती हैं। कहाँ मिलती हैं, तो ब्रह्मपुत्र नदी में। देखो लोहित नदी है, यहाँ लोहित नदी पर ही देखो भारत का सबसे बड़ा नदी पुल है भूपेंद्र हजारा हजारिका सेतु, यहाँ लोहित नदी पर स्थित है। ये छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। और यहाँ पर आकर क्या मिल जाती है, ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। फिर बाद में देखो यहाँ से क्या आरंभ होती है, तो असम की सीमा यहाँ से आरंभ हो जाती है। तो जैसे ही असम के सीमा प्रारंभ होती है तो यहाँ पर देखो ये ब्रह्मपुत्र नदी नाम पड़ जाता है। इसे बाद में ब्रह्मपुत्र नदी कहते हैं, क्योंकि ये तीनों नदी आने के बाद में क्या नाम पड़ जाता है, तो ब्रह्मपुत्र नदी नाम पड़ जाता है। और यहाँ पर देखो इसी ब्रह्मपुत्र नदी पर विश्व का सबसे बड़ा द्वीप स्थित है, उसका नाम है माजुली द्वीप, जो कि असम का हिस्सा है। और असम सरकार ने उसे क्या दे रखा है, जिला का दर्जा भी दे रखा है, क्योंकि लगभग यहाँ पे एक लाख आबादी यहाँ पर निवास करती है, ठीक है। और जब यहाँ पर वापस देखो यहाँ से बीच में से क्या बन जाता है, द्वीप बन जाता है। फिर आगे जाकर वापस ब्रह्मपुत्र एक हो जाती है और आगे जाने के बाद एक नदी आकर और मिलती है, जो कि तिब्बत से निकलती हुई फिर असम में आकर ब्रह्मपुत्र मिल जाती है। तो इसका नाम है सुबनसिरी। और यह है ब्रह्मपुत्री, ब्रह्मपुत्र का सबसे बड़ी सहायक नदी है। कौन है? सुबनसिरी। और ये कहाँ से मिलती है? दाहिनी ओर से आकर मिलती है ब्रह्मपुत्र में। फिर जब आगे बढ़ते हैं तो वहीं दाईं ओर से एक रंगा नदी है, वो भी आकर ब्रह्मपुत्र में असम में मिल जाती है। और बाईं ओर से देखें तो जो लेसांग पर्वत चोटी है, ठीक है, नागालैंड से, नागालैंड से एक नदी निकलती है धनसिरी, ठीक है, ये इसकी सहायक नदी है, वो भी आकर असम में आकर ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है, ठीक है। फिर जब आगे ब्रह्मपुत्र आगे बढ़ती है तो फिर बाईं ओर से, फिर दाईं ओर से एक नदी आकर मिलती है जिया भरेली नदी, वो भी असम में आकर ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। और फिर बाईं ओर से देखें तो मेघालय का यहाँ पर पठार है, क्योंकि मेघालय क्षेत्र आ जाता है, तो मेघालय के पठार से कपिला नदी निकलती है और फिर बाद में असम में जाकर कहाँ मिल जाती है, तो ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है। और उसी ब्रह्मपुत्र नदी पर आगे देखें तो आपको गुवाहाटी देखने को मिलेगा, गुवाहाटी शहर, ठीक है। गुवाहाटी नदी के ठीक आगे जब ब्रह्मपुत्र बढ़ती है तो, तो पुथीमारी एक नदी आकर यहाँ पे वापस असम में आकर मिल जाती है। और जैसे ही जब आके मिलती हैं तो आगे जब बढ़ते हैं तो एक उसकी देखो बड़ी सहायक नदी जो कि मानस है, वो आकर ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। देखो मानस, मानस आपने नेशनल पार्क सुना होगा, ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क सुना होगा, तो ये किस नदी पर स्थित है, तो मानस नदी पर ही स्थित है, ठीक है। और मानस नदी किसकी सहायक नदी है, तो मानस नदी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ठीक है।
जब वो आगे बढ़ते हैं तो दाई ओर से एक और नदी आकर मिलती है, तपकोई नदी, ठीक है, तपकोई नदी, यह भी आकर असम में ब्रह्मपुत्र से आकर मिल जाती है। ये छोटी नदियां है, परंतु देखो ये संकोश नदी, संकोश नदी ये बड़ी नदी, इसकी सहायक नदी, ठीक है। ये कहाँ से निकलती हैं? तो उत्तरी भूटान से निकलती हैं और आकर असम में कहाँ मिल जाती है? तो ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है संकोश नदी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। जब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से क्या आरंभ हो जाते हैं? तो बांग्लादेश आरंभ हो जाता है, ठीक है। तो बांग्लादेश जब आरंभ हो जाता है तो ब्रह्मपुत्र नदी को क्या नाम के नाम से पुकारते हैं? तो जमुना नदी पुकारते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ तो असम में देखेंगे तो ब्रह्मपुत्र, फिर बाद में जमुना नदी, ब्रह्मपुत्र को ही जमुना कहते हैं। कहाँ कहते हैं? तो बांग्लादेश में। देखो बांग्लादेश में यहाँ रंगपुर एक शहर है, वहां पर एक नदी है जो कि भारत से सिक्किम से जम्मू ग्लेशियर से निकलती हैं, वो आकर रंगपुर से मिल जाती है, उसका नाम है तिस्ता। तिस्ता नदी कहाँ मिलती है? रंगपुर में, ठीक है। जमुना में मिलती है, क्योंकि इसका नाम कहाँ पड़ जाता है? जब बांग्लादेश में आती है तो उसका नाम जमुना पड़ जाता है। तो ये रंगपुर कहाँ पर स्थित है? तो बांग्लादेश में। तो तिस्ता नदी सिक्किम से आकर कहाँ मिल जाती है? तो ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है, ठीक है। जब उसका नाम जमुना पड़ता है, फिर जब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखेंगे आपको भारत से होकर एक नदी आती है गंगा नदी, जिसको बांग्लादेश में क्या कहते हैं? पद्मा नदी, ठीक है। और जब पद्मा और जमुना का संगम होता है तो उस नया नाम क्या पड़ जाता है? मेघना नदी, ठीक है, मेघना नदी। और मेघना नदी में देखो मणिपुर से होकर फिर असम, यहाँ से होकर एक नदी आती है, उसका नाम है बराक, फिर आकर मेघना में मिल जाती है, ठीक है, बांग्लादेश में, बांग्लादेश में जाती है ये नदी। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना आपको। मणिपुर से फिर असम, असम से होते हुए फिर बांग्लादेश में प्रवेश कर गई, मेघना में चली जाती है। तो उसके बाद जब मेघना बड़ी होती है तो फिर बाद में यहाँ पर समुद्र बंगाल की खाड़ी में समाहित हो जाती है नदी, अपना जल प्रवाहित करती है। तो ये याद रखना है, ये यहाँ पर जब जल समुद्र में प्रवाहित करती है तो ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है, सुंदरबन डेल्टा। आपने नाम सुना होगा सुंदरबन डेल्टा, ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। तो कौन सी नदी विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है? तो मेघना नदी, ठीक है। ये ब्रह्मपुत्र, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी जब आती है तो बाद में क्या नाम पड़ जाता है? तो गंगा और पद्मा जब मिलती है तो मेघना बन जाता है, और यही क्या है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण करती है। अच्छा, डेल्टा क्या होता है? देखो जब नदियां आती है तो वो अपने साथ क्या लेकर आती है? धूल कण के लेकर आती है। और जब नदी, जब समुद्र आता है तो वहां पर क्या अपना धूल कण वहां पे निक्षेपित कर देती है, छोड़ देती है। तो वहां पे जब छोड़ देती है तो बाद में पानी जाने की व्यवस्था अलग अलग धाराओं में बहने लगती है, ठीक है। जहाँ गाद हो जाती है वहाँ से पानी नहीं निकलता, उसके पास से होकर अलग अलग प्रवाहित होने लगता है और वहीं क्या डेल्टा निर्माण करता है। सुंदरबन डेल्टा ये यही स्थित है। देखो एक बार वापस देख लेते हैं। देखो सामयोंगडुंग से ग्लेशियर से निकलती है, उसका फिर क्या नाम रखता है तो ब्रह्मपुत्र का, तो सांगपो नदी। वहीं से जब अरुणाचल में प्रवेश करती है तो दिहांग नदी आती है, ठीक है। दिहांग नदी के बाद में जब ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसे जमुना कहते हैं, और जमुना और गंगा जब बांग्लादेश में आकर इस जमुना में मिल जाती है, उसका नाम यह पद्मा है। तो पद्मा और जमुना जब मिलती है तो मेघना बन जाता है। उनकी बाईं ओर से देखे सहायक नदी, बाईं ओर से कौन सी नदी है तो आपको लोहित, दिबांग, बूढ़ी दिबांग, धनसिरी, कपिला, ये बराक नदी, ये बाही ओर से मिलने वाली नदी है। इसका क्रम भी आप याद रख सकते हैं। वहीं दाईं ओर से देखें तो इसका देखो सबसे बड़ी सहायक नदी है सुबनसिरी है। ये छोटी छोटी याद रखने की आवश्यकता है नहीं आपको, परंतु ये देखो ये याद रखना है सुबनसिरी, मानस, तिपकोई, ठीक है, संकोश, तिस्ता, ये नदी तो आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। फिर बाद में आकर कहाँ मिल जाती है, बंगाल की खाड़ी में। I hope आपको देखो वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।